जय हिंद दोस्तों, मैं हुकम धारावत आप सभी का स्वागत करता हूं। आज हम पढ़ रहे हैं praydvipiy bharat, उसका भाग सेकंड। इसके पहले हमने praydvipiy bharat का भाग फर्स्ट पढ़ा था, जिसके अंदर हमने बात की थी कि प्रायद्वीप क्या होता है, भारत के इस भाग को प्रायद्वीप क्यों कहा जाता है। साथ ही हमने देखा था कि प्रायद्वीपीय जो भारत है उसको अध्ययन की दृष्टि से दो भागों में बांटा था, एक मध्यवर्ती पहाड़ियाँ, दूसरा पठार। और फिर हम मध्यवर्ती पहाड़ियों को भी चार भागों में हमने बांटा था, विंध्याचल पर्वत श्रेणी, सतपुड़ा पर्वत श्रेणी, पश्चिमी घाट और पूर्वी घाट। तो पिछले वीडियो के अंदर हमने विंध्याचल पर्वत श्रेणी और सतपुड़ा पर्वत श्रेणी के बारे में बात कर ली थी। आज हम बात करेंगे पश्चिमी घाट और पूर्वी घाट के बारे में। तो यहाँ पर देखिए, जो विंध्याचल पर्वत श्रेणी है जो अलग अलग चार पहाड़ियों के रूप में स्थित है, और सतपुड़ा पर्वत श्रेणी है ये भी पांच पहाड़ियों के रूप में स्थित है। तो ये पिछले वीडियो के अंदर हमने बात कर ली थी, तो आप पिछला वीडियो देख सकते हैं इनके बारे में देखने के लिए। और आज हम बात करेंगे पश्चिमी घाट और पूर्वी घाट के बारे में। तो भारत का जो इस साइड वाला भाग है, पश्चिम साइड के वाला भाग है, यहाँ पर जो पहाड़ियाँ स्थित है उनको हम सम्मिलित रूप से पश्चिमी घाट कहते हैं। और भारत का जो इस साइड वाला जो भाग है, पूर्वी भाग, यहाँ पर जो पहाड़ियाँ स्थित है उनको हम सम्मिलित रूप से पूर्वी घाट कहते हैं। तो आज हम इन्हीं दो घाटों के बारे में विस्तार से बात करेंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं पश्चिमी घाट। जो ये पश्चिमी घाट है ये सतत रूप में स्थित है। तो एक तो आपको याद रखना है, ये सतत रूप में स्थित है। सतत रूप में स्थित, सतत रूप में स्थित का मतलब कि ये बीच में कटा फटा नहीं है, यानी ये ज़्यादा कटा फटा नहीं है, ये यहाँ से शुरू होकर यहाँ तक लगातार स्थित है। तो ये सतत रूप में स्थित है और ये पांच पहाड़ियों के रूप में स्थित है। तो ये ध्यान रखना है, पांच पहाड़ियां। यानी जो इसको हम पढ़ेंगे पश्चिमी घाट को, तो इसको अलग अलग क्षेत्रों में अलग अलग पहाड़ियों के रूप में जाना जाता है। तो ये पांच पहाड़ियां हैं और इन पांच पहाड़ियों को सम्मिलित रूप से पश्चिमी घाट कहते हैं। तो सबसे पहले फर्स्ट पहाड़ी देखते हैं। पहली जो पहाड़ी है उसका नाम है उत्तरी सह्याद्री। उत्तरी सह्याद्री। अब जो उत्तरी सह्याद्री की पहाड़ी है वो महाराष्ट्र में स्थित है। पहले यहां पर देखिए, यहां पर देखते हैं, यहां पर एक नदी बहती है जिसका नाम है ताप्ती नदी। तो ताप्ती नदी से एक पहाड़ी शुरू होती है। तो यहां पर देखिए, तो ये जो पहाड़ी है इसको बोलते हैं उत्तरी सह्याद्री पहाड़ी। तो यहाँ पर देखिए, इसको मैं नाम लिख देता हूँ, उत्तरी सह्याद्री। उत्तरी सह्याद्री की पहाड़ी है ये, और ये महाराष्ट्र में स्थित है। तो पहला पॉइंट आपको ध्यान रखना है, महाराष्ट्र में स्थित, महाराष्ट्र में स्थित। दूसरा, ये जो उत्तरी सह्याद्री पहाड़ी है जो महाराष्ट्र में स्थित है और इसकी जो सबसे ऊंची चोटी है उसका नाम है कलसुबई। तो सर्वोच्च चोटी, सर्वोच्च चोटी है इसकी, वो है कलसुबई। तो दो पॉइंट ही आपको उत्तरी सह्याद्री की जो पहाड़ी है उसके अंदर आपको याद रखने हैं कि एक तो ये उत्तरी सह्याद्री की पहाड़ी है वो ताप्ती नदी से शुरू होती है और ये महाराष्ट्र राज्य में स्थित है। इसकी जो सर्वोच्च चोटी है वो है कलसुबई और साथ में ये इसकी जो ऊंचाई है वो है 1648 मीटर, 1648 मीटर। तो इस कलसुबई चोटी की ऊंचाई है 1648 मीटर। इसके बाद में जो दूसरी पहाड़ी है उसका नाम है दक्षिणी सह्याद्री पहाड़ी, दक्षिणी सह्याद्री की पहाड़ी। तो जो दक्षिणी सह्याद्री की पहाड़ी है ये यहां से है, यहां से यहां तक है, ये दक्षिणी सह्याद्री की पहाड़ी है। तो यहां पर मैं लिख देता हूं दक्षिणी सह्याद्री। तो दक्षिणी सह्याद्री की पहाड़ी है ये महाराष्ट्र और कर्नाटक में स्थित है। तो ये दो राज्यों में स्थित है, महाराष्ट्र प्लस कर्नाटक। तो यहां पर आपको ध्यान रखना है, दक्षिणी जो सह्याद्री की पहाड़ी है ये महाराष्ट्र और कर्नाटक में स्थित है। दक्षिणी सह्याद्री की जो पहाड़ी है इसकी जो सर्वोच्च चोटी है, सर्वोच्च चोटी, इसकी सर्वोच्च चोटी का नाम है कुद्रेमुख, कुद्रेमुख। और इसकी जो ऊंचाई है वो है 1892 मीटर। तो ये यहां पर आपको ध्यान रखना है, दक्षिणी सह्याद्री की पहाड़ी है ये वाली, ये महाराष्ट्र राज्य और कर्नाटक राज्य में स्थित है। इसकी जो सर्वोच्च चोटी है वो है कुद्रेमुख, जो 1892 मीटर है। और कुद्रेमुख जो शब्द है ये कन्नड़ भाषा का शब्द है और कन्नड़ भाषा में कुद्रेमुख का अर्थ होता है घोड़े की मुख, यानी घोड़े का मुख। तो ये कुद्रेमुख जो चोटी है उसका आकार लगभग घोड़े के मुंह से मिलता जुलता है, इसलिए उसको कुद्रेमुख कन्नड़ भाषा में कहते हैं। इसके बाद में हम जो तीसरी पहाड़ी देखेंगे इसके अंदर, तीसरी पहाड़ी उसका नाम है nilgiri ki pahadi. Nilgiri ki pahadiyan. तो nilgiri ki pahadiyan आप सभी को पता है, ये कर्नाटक राज्य, कर्नाटक राज्य प्लस तमिलनाडु, तमिलनाडु। तो nilgiri ki pahadiyan कर्नाटक राज्य और तमिलनाडु राज्य में स्थित है। यानी यहां पर देखिए ये वाला जो भाग है ये है nilgiri ki pahadiyan. तो यहां लिख देता हूं nilgiri ki pahadiyan, nilgiri ki pahadiyan. तो nilgiri ki pahadiyan हैं वो कर्नाटक राज्य और तमिलनाडु राज्य में स्थित है। ये जो nilgiri ki pahadiyan हैं, इन nilgiri की पहाड़ियों को कर्नाटक के अंदर कहते हैं, आपको ये ध्यान रखना है, कर्नाटक के अंदर nilgiri की पहाड़ियों को कहते हैं baba budan ki pahadiyan, baba budan ki pahadiyan. और बाबा बुदन की जो पहाड़ियां हैं वो यहाँ पर ही लिख देता हूं, एक तो कॉफी और लोह अयस्क, लोहा अयस्क। तो आपको ध्यान रखना है nilgiri की pahadiyan जो कर्नाटक और तमिलनाडु राज्य में स्थित है, और कर्नाटक के अंदर इस nilgiri की पहाड़ियों को कहते हैं baba budan की pahadiyan, जो कॉफी उत्पादन के लिए और लोह अयस्क उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है। और इस nilgiri की पहाड़ियों की जो ऊंची चोटी है, nilgiri की पहाड़ियों की जो सर्वोच्च चोटी है, सर्वोच्च चोटी nilgiri की पहाड़ियों की सर्वोच्च चोटी है दोदा बेटा, दोदा बेटा, दोदा बेटा, जिसकी ऊंचाई है 2637 मीटर। और ये जो दोदा बेटा है ये है तमिलनाडु के अंदर, तमिलनाडु में ऊटी के पास है ये, ऊटी के पास। और साथ में ये दोदा बेटा है ये praydvipiy bharat की, praydvipiy bharat की भारत की दूसरी सबसे ऊंची चोटी है, दूसरी सबसे ऊंची चोटी है। और इसके साथ में आपको तो ये पॉइंट इतने याद रखने हैं नीलगिरी की पहाड़ियों के अंदर। इसके बाद में अब हम देखेंगे कि जो चौथी पहाड़ी है उसका नाम है annamalai ki pahadiyan, annamalai ki pahadiyan, annamalai ki pahadiyan. अब ये जो अन्नामलाई की पहाड़ियां हैं, एक तो ये केरल और तमिलनाडु में स्थित है, पहली बात केरल और तमिलनाडु के अंदर स्थित। दूसरा यहाँ पर एक चोटी है, सर्वोच्च चोटी, ये ध्यान रखना है, सर्वोच्च चोटी, और सर्वोच्च चोटी है उसका नाम है annamudai, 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 ये आपको नाम ध्यान रखना है। तो अन्नामलाई की पहाड़ियों में स्थित annamudai है, ये प्रायद्वीपीय भारत की सबसे ऊंची चोटी है, प्रायद्वीपीय भारत की सर्वोच्च चोटी, सर्वोच्च चोटी। तो annamudai जो है ये प्रायद्वीपीय भारत की सबसे ऊंची चोटी है। और इस annamudai की जो ऊंचाई है वो है 2695 मीटर, 2695 मीटर। और ये केरल में स्थित है, केरल राज्य में। और ये यहाँ पर है, देखिए ये वाला जो भाग है ये है annamalai की pahadiyan, annamalai ki pahadiyan, annamalai ki pahadiyan. तो ये अन्नामलाई की जो पहाड़ियां हैं वो यहाँ पर है, अन्नामलाई की पहाड़ियाँ। और अन्नामलाई की पहाड़ियाँ हैं वो केरल और तमिलनाडु राज्य में स्थित है। अन्नामलाई की पहाड़ियों की जो सर्वोच्च चोटी है उसका नाम है annamudai, जो केरल राज्य में स्थित है, जिसकी ऊंचाई 2695 मीटर है। और ये प्रायद्वीपीय भारत की सबसे ऊंची चोटी है। इस प्रायद्वीपीय भारत की सबसे ऊंची चोटी है वो annamudai है। और जो दूसरी सबसे ऊंची चोटी है वो है डोडाबेट्टा। अब हम बात करते हैं पांचवी पहाड़ियां, जिसका आपने नाम सुना होगा, elaichi ki pahadiyan, elaichi ki pahadiyan, इलायची की पहाड़ियां, यहाँ उसका नाम आपने सुना होगा, इंग्लिश में इलायची को कहते हैं कार्डेमम, कार्डेमम हिल्स, तो दोनों एक ही है। इलायची की पहाड़ियां को या कार्डेमम हिल्स को, दोनों एक ही है। इलायची को इंग्लिश में कार्डेमम कहते हैं और इलायची की पहाड़ियां हैं वो यहाँ पर है। ये है इलायची की पहाड़ियां, इलायची की पहाड़ियां। तो इलायची की पहाड़ियां हैं वो यहाँ पर स्थित है। ये देखिए इलायची की पहाड़ियां। ये पहाड़ियां जो है, इलायची की पहाड़ियां जो है, ये भारत के दो राज्यों में स्थित है। एक तो केरल और दूसरा है तमिलनाडु। तो केरल और तमिलनाडु दो राज्यों में स्थित है। साथ में ये भारत की सबसे दक्षिणतम पहाड़ी है, भारत के सबसे दक्षिण में स्थित ये पहाड़ी है। तो दूसरा आपको ध्यान रखना है, भारत की दक्षिणतम पहाड़ी, भारत की दक्षिणतम पहाड़ियां हैं ये, भारत की दक्षिणतम पहाड़ियां हैं। और ये इलायची की पहाड़ियां या कार्डेमम हिल्स है, ये केरल और तमिलनाडु में स्थित है। और साथ में इनकी सर्वोच्च चोटी, तो इनकी सर्वोच्च चोटी जो है, सर्वोच्च चोटी वो है महेंद्रगढ़, महेंद्रगढ़, जिनकी ऊंचाई है 1500 मीटर। तो ये आपको ध्यान रखना है। इलायची की पहाड़ियां हैं जो यहाँ पर स्थित है और ये भारत के सबसे दक्षिण में स्थित है, इसलिए भारत की सबसे दक्षिणतम पहाड़ियां हैं। केरल और तमिलनाडु राज्य में स्थित है। इसको कार्डेमम हिल्स भी कहते हैं क्योंकि इलायची को इंग्लिश में कार्डेमम कहते हैं। और इसकी सबसे ऊंची चोटी है उसको महेंद्रगढ़ कहते हैं और ये है 1500 मीटर की ऊंचाई पर। अब अगर ये प्रश्न आ जाए कि पश्चिमी घाट की वो कौन सी पहाड़ियां हैं जो पूर्वी घाट को भी आपस में जोड़ती है, तो ये ध्यान रखना है nilgiri ki pahadiyan. ये जो आपको नीलगिरी की जो पहाड़ियां नजर आ रही है, ये नीलगिरी की पहाड़ियां ही पश्चिमी घाट को पूर्वी घाट से जोड़ती है। इसके अलावा आपको एक बात ध्यान रखनी है कि पश्चिमी घाट जो सतत रूप में स्थित है, ये सिर्फ मैंने आपको समझाने के लिए ये टुकड़ों में बनाया है, नहीं तो ये लगातार सतत रूप से स्थित है। और यहाँ पर सिर्फ 3 घाट है, यानी 3 दर्रे ऐसे हैं जो इस पश्चिमी घाट को तोड़ते हैं, बाकी ये सतत रूप में स्थित है। तो अब अगर हम प्रश्न आए तो आप ये ध्यान रखना है, पहला पश्चिमी घाट के दर्रे, पश्चिमी घाट के दर्रे। तो पश्चिमी घाट के दर्रे हैं 3। पहला भोरघाट, भोरघाट, दूसरा थाल घाट और तीसरा है पाल घाट।
तो यहाँ पर पश्चिमी घाट है वो सतत रूप में स्थित है, उसको सिर्फ ये तीन दर्रे हैं जो बीच में से उसको तोड़ते हैं, बाकी ये सतत रूप में स्थित है। तो ये अगर प्रश्न आए कि पश्चिमी घाट के दर्रे कौन कौन से हैं, तो तीन दर्रे हैं, बोर घाट, थाल घाट और पाल घाट। तो अब इनको हम देखते हैं कि ये कहाँ पर स्थित है या कौन सी पहाड़ियों में स्थित है। तो यहाँ पर देखिए, ये जो पश्चिमी घाट के दर्रे हैं, यहाँ पर ये जो दो दर्रे हैं, भोर घाट और थाल घाट, ये दोनों दर्रे उत्तरी सह्याद्री पहाड़ियाँ जो है, ये उत्तरी सह्याद्री की पहाड़ी है उसमें स्थित है। तो ये जो थाल घाट है, सबसे पहले थाल घाट देखते हैं, वो यहाँ पर स्थित है। तो यहाँ पर आ गया थाल घाट, ये थाल घाट है यहाँ पर स्थित। और थाल घाट जो है वो आपको मुंबई, नाम याद रखना है आपको, मुंबई से नासिक और कोलकाता, कोलकाता। thalghat darra जो है वो उत्तरी सह्याद्री पहाड़ी के ऊपर वाले भाग में स्थित है, जो मुंबई को नासिक और कोलकाता से जोड़ता है। दूसरा जो दर्रा है भोरघाट का दर्रा, वो इस उत्तरी सह्याद्री पहाड़ी के इस साइड में यानी यहाँ पर स्थित है, ये वाला भाग में, यह है भोरघाट का दर्रा। और ये जो भोरघाट का दर्रा है ये मुंबई को जोड़ता है, मुंबई को जोड़ता है पुणे से। तो ये भी ध्यान रखना है, भोरघाट का दर्रा है वो उत्तरी सह्याद्री पहाड़ी के यहाँ पर दक्षिण की साइड में स्थित है, जो मुंबई को पुणे से जोड़ता है। और एक है तीसरा जो दर्रा है पालघाट का दर्रा, और ये पालघाट का दर्रा nilgiri ki pahadiyan और अन्नामलाई की पहाड़ियों के बीच में स्थित है यहाँ पर। तो nilgiri ki pahadiyan और अन्नामलाई की पहाड़ियों के बीच में स्थित है, और ये जोड़ता है कोची को चेन्नई से जोड़ता है। तो कोची को चेन्नई से जोड़ने वाला जो दर्रा है वो है पालघाट का दर्रा, और ये nilgiri ki pahadiyan और अन्नामलाई की पहाड़ियों के बीच में स्थित है। ये जो पश्चिमी घाट है ये अलग अलग पहाड़ियों के रूप में स्थित है। अगर सबकी एवरेज ऊंचाई देखें तो पश्चिमी घाट की औसत जो ऊंचाई है वो है 1500 मीटर। तो ये भी ध्यान रखना है। और पश्चिमी घाट की जो औसत ऊंचाई है, औसत ऊंचाई वो है 1500 मीटर।
तो 1500 मीटर है इसकी औसत ऊंचाई है। और ये जो पश्चिमी घाट है ये भारत के उष्णकटिबंधीय भाग में स्थित है। इस कारण जब अरब सागर की जो मानसून शाखा आती है तो अरब सागर की मानसून शाखा को ये पश्चिमी घाट रोक लेता है और इस कारण ये पश्चिमी घाट के पश्चिम की साइड में 300 से 400 सेंटीमीटर की बारिश होती है। और ये वाला जो भाग है ये ज़्यादा ताप वाला और ज़्यादा बारिश वाला क्षेत्र है। इस कारण यहाँ पर सदाबहार वन पाए जाते हैं। इसलिए जहाँ पर वन पाए जाते हैं वहाँ पर वन्य जीव रहते हैं और इसी कारण जहाँ पर वन और वन्य जीव ज़्यादा रहते हैं उसको हम जैव विविधता वाला क्षेत्र कहते हैं। इसलिए भारत के अंदर ये जो पश्चिमी घाट है ये जैव विविधता वाला क्षेत्र है। इसलिए पश्चिमी घाट जो है वो ज़्यादातर जैव विविधता होने के कारण इसको 2012 में, ये भी ध्यान रखना, पश्चिमी घाट को, ये जो पश्चिमी घाट है इसको 2012 के अंदर यूनेस्को के द्वारा विश्व विरासत सूची में शामिल किया गया। विश्व विरासत सूची, और बाद में उसको जैव विविधता हॉट स्पॉट, जैव विविधता हॉट स्पॉट चुना गया। तो ये दो पॉइंट भी आपको पश्चिमी घाट के बारे में याद रखने हैं कि इसको ज़्यादातर जैव विविधता होने के कारण इसको यूनेस्को ने 2012 में विश्व विरासत सूची में शामिल किया और बाद में इसको जैव विविधता हॉट स्पॉट के रूप में भी निर्धारित किया गया। अब हम बात करते हैं पूर्वी घाट के बारे में, यानी इस साइड वाले भाग के बारे में। तो ये जो पूर्वी घाट है यहाँ पर, ये पूर्वी घाट पश्चिमी घाट की तरह सतत रूप में स्थित नहीं है, बल्कि ये पूर्वी घाट है ये कटा फटा है। ये जो गोदावरी है, कृष्णा है, कावेरी है, इन नदियों के द्वारा पूर्वी घाट है वो बीच में से कटा फटा हुआ है। तो यहाँ पर देखते हैं कि पूर्वी घाट है वो किस तरह से अलग अलग पहाड़ियों के रूप में स्थित है। पूर्वी घाट के अंदर 5 पहाड़ियों को शामिल किया गया है। यहाँ पर लिख देते हैं पूर्वी घाट, पूर्वी घाट। अब देखो ये जो पूर्वी घाट है इसके अंदर 5 पहाड़ियां हैं, तो पांच पहाड़ियों को हम सम्मिलित रूप से पूर्वी घाट कहते हैं जो यहाँ पर स्थित है। तो अब एक एक पहाड़ियां देखते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पर देखेंगे ये वाली जो पहाड़ी है, जो nilgiri ki pahadiyan हैं, ये मैंने आपको पहले भी बताया था कि पश्चिमी घाट और पूर्वी घाट को जोड़ने वाली पहाड़ियां कौन सी है, तो nilgiri ki pahadiyan. और नीलगिरी की पहाड़ियों से यहां पर ही जो एक पहाड़ी है उसको हम कहते हैं shevaroy की पहाड़ी। तो पहला नाम आपको ध्यान रखना है shevaroy की पहाड़ियां, shevaroy की पहाड़ियां। तो यहां पर देखिए ये जो पहाड़ी है, जो पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट को जोड़ने वाली जो नीलगिरी पहाड़ी है उसके जस्ट पास में यह है shevaroy की पहाड़ियां। और ये जो पहाड़ियां हैं ये तमिलनाडु में स्थित है। तो यहां पर देखिए ये तमिलनाडु में स्थित है, तमिलनाडु राज्य में स्थित है। इसके बाद में जो पहाड़ी है वो है javadi ki pahadiyan, javadi की पहाड़ियां। ये जो जावादी की जो पहाड़ियां हैं ये भी भारत के राज्य तमिलनाडु में स्थित है, तो तमिलनाडु में स्थित। तो shevaroy की पहाड़ियां और javadi ki pahadiyan ये दोनों तमिलनाडु में स्थित है और ये दोनों पहाड़ियां पूर्वी घाट का एक हिस्सा है। उसके आगे यहाँ पर जो पहाड़ी आपको नजर आ रही है, एक ये और एक ये, ये जो दोनों पहाड़ियां हैं, ये दोनों पहाड़ियां, तो ये दोनों पहाड़ियां हैं ये आंध्र प्रदेश में है। दोनों पहाड़ियां हैं ये आंध्र प्रदेश में स्थित है। दोनों पहाड़ियां तमिलनाडु में स्थित, javadi ki pahadiyan और shevaroy की पहाड़ियां। ऐसे ये जो दोनों पहाड़ियां हैं अगली, ये आंध्र प्रदेश राज्य में स्थित है। जो ये वाली पहाड़ी है इसको तो हम कहते हैं nallamala ki pahadi, नल्ला माला की पहाड़ियां, और इस ऊपर वाली को बोलते हैं palkonda ki pahadiyan, palkonda की पहाड़ियां। तो ये नल्लामाला की पहाड़ियां ये भी आंध्र प्रदेश राज्य में, palkonda की पहाड़ियां ये भी आंध्र प्रदेश राज्य में स्थित है। और जो पांचवी पहाड़ी है जो यहां पर स्थित है, ये पांचवी पहाड़ी है उसको कहते हैं महेंद्रगिरी की पहाड़ियां, महेंद्रगिरी की पहाड़ियां। और ये महेंद्रगिरी की पहाड़ियां हैं ये भारत के राज्य उड़ीसा में स्थित है। तो पांचवी पहाड़ी महेंद्रगिरी और महेंद्रगिरी की पहाड़ियां उड़ीसा में स्थित है। ये जो पांच पहाड़ी है, shevaroy की पहाड़ी और javadi की पहाड़ियां जो तमिलनाडु में है दोनों, नल्लामाला की पहाड़ियां और palkonda की पहाड़ियां जो आंध्र प्रदेश राज्य में है, और महेंद्रगिरी की पहाड़ियां जो उड़ीसा में है, ये पांच पहाड़ियां हैं, ये मिलके भारत का पूर्वी घाट बनाती है। और इस पूर्वी घाट की सबसे जो ऊंची चोटी है उसका नाम है महेंद्रगिरी। तो पूर्वी घाट की सबसे ऊंची चोटी है महेंद्रगिरी।
और जिसकी ऊंचाई है 1501 मीटर और ये भारत के राज्य उड़ीसा में स्थित है। और महेंद्रगिरी को मलियागिरी भी कहते हैं, तो मलियागिरी को महेंद्रगिरी को एक ही बात है। और ये पूर्वी घाट की सबसे ऊंची चोटी है, यहाँ पर महेंद्रगिरी की पहाड़ियों में स्थित है और ये उड़ीसा राज्य में स्थित है।